दोस्तों, मेवाड़ के महाराणा में आज हम बात करते हैं rana sanga की। राणा रायमल की मृत्यु के बाद 1509 में rana sanga मेवाड़ के महाराजा बन गए। rana sanga ने विदेशी आक्रमणकारियों के विरुद्ध सभी राजपूतों को एक किया। rana sanga सही मायनों में एक वीर योद्धा व शासक थे जो अपनी वीरता और उदारता के लिए प्रसिद्ध हुए। maharana संग्राम सिंह अपने पिता की मृत्यु के उपरांत 1509 ईस्वी में जब मेवाड़ के शासक बने तो उस समय उनकी अवस्था 27 वर्ष की थी। उन दिनों मालवा में भी एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम हुआ था। मेदिनी राय नामक हिंदू सामंत ने मालवा के अपदस्थ सुल्तान महमूद खिलजी द्वितीय को पुनः शासक बनाने में अपना सहयोग प्रदान किया। सुल्तान महमूद खिलजी जब मालवा का शासक बनने में सफल हो गया तो उसने मेदिनी राय का धन्यवाद ज्ञापित करते हुए उसे अपना प्रधानमंत्री बना लिया। लेकिन जल्द ही मेदिनी राय ने rana sanga की शरण ले ली। महाराणा ने अपने इस शरणागत को पूर्ण सम्मान किया और उसे गागरोन और चंदेरी की जागीर प्रदान कर दी। सन 1519 ईस्वी में सुल्तान महमूद मेदिनी राय पर आक्रमण करने के लिए चल पड़ा। सुल्तान नहीं चाहता था कि उसके पड़ोस में कोई भी हिंदू शक्ति प्रबल हो। जैसे ही सुल्तान के इस आक्रमण की जानकारी महाराणा संग्राम सिंह को हुई तो वह तुरंत ही मेदिनी राय की सहायता के लिए एक बड़ी सेना लेकर चल दिए। युद्ध में महमूद खिलजी की हार हुई और महाराणा ने सुल्तान को कैद करवा लिया और अपने साथ चित्तौड़ ले गए। वहीं उसे 3 महीने कैद में रखा गया। महाराणा की नीतिगत फूल कैद में पड़े अपने उस कैदी सुल्तान को किसी बात पर प्रसन्न होकर एक दिन महाराणा संग्राम सिंह ने उसे एक गुलदस्ता भेंट किया। तब सुल्तान ने उस गुलदस्ते को लेने से पहले महाराणा से कहा कि गुलदस्ता 2 तरीके से दिया जाता है। एक तो देने वाला अपना हाथ ऊंचा करके अपने से छोटे को कोई भेंट या गुलदस्ता प्रदान करे, दूसरा अपना हाथ नीचे करके बड़े को आदर सहित ऐसा गुलदस्ता प्रदान किया जाए। महाराणा, मैं तो इस समय आपका कैदी हूँ, ऐसे में यहाँ नजर का तो कोई प्रश्न ही नहीं होता और भिखारी की भांति आपके इस गुलदस्ते को लेने के लिए मेरी अंतर आत्मा मुझे स्वीकृति प्रदान नहीं करती। सुल्तान की इस बात को सुनकर महाराणा संग्राम सिंह बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने गुलदस्ते के साथ-साथ सुल्तान को मालवा का आधा राज्य भी सौंप दिया।